जोथपूर का एक वीडियो वाइरल हो रहा है, एक टीचर अपनी पत्नी और बच्चे को बेरहमी से पीठते हुए दिख रहा है वो अपनी पत्नी के बाल खीच कर उसे जमीन पर पटकता है और उसके कपड़े फारता दिख रहा है इतने पर भी वो रुका नहीं, अधनंग हालत में उसने अपनी पत्नी को घर के बाहर धूप में बैठाया और खुद अंदर जाकर खाना खाने लगा घटना का वीडियो इस आदमी के एक पडोसी ने अपनी फोन पर रिकॉर्ड कर लिया और सोशल मीडिया पर पोस्ट कर दिया यहीं से वीडियो वाइरल हुआ और फलौदी पुलिस तक पहुचा पुलिस ने मामले की जांच की और पुष्टी होने पर टीचर के खिलाफ एक्शन लेने टीचर के घर पहुची आज तक से जुड़े अशोक शर्मा की रिपोर्ट के मुताबिक पुलिस जब टीचर के घर पहुची तो उनके नजर घर के अंदर लगे एक CCTV कैमरे पर भी पड़ी उसकी फोटेज खंगाली गई आरोपी टीचर की बरबरता उसमें भी दर्ज थी CCTV की वीडियो में साफ दिख रहा है कि टीचर अपने दो बच्चों के सामने पत्नी को लात घूसों से मार रहा है बाल खीच कर पटक रहा है बीच बचाव करने गई बेटी पर भी उसने बरबरता दिखाई और खूब पीटा इसके अलावा जो दूसरा वीडियो वाइरल हो रहा है उसमें दिख रहा है कि आरोपी ने पिटाई के बाद पत्नी के उपरी हिस्से के कपड़े फार दिये और उसे घर के बाहर धूप में बैठा दिया पत्नी अधनंग हालत में रोती बिलक्स्ती रही और आरोपी घर के अंदर बैठ कर खाना खाते दिखा फॉलोदी पुलिस थाने के अधिकारी राकेश खयालिया ने बताया कि आरोपी टीचर का नाम कैलाश सुथार है वो फॉलोदी गाउं के एक प्राइविट स्कूल में टीचर है इस मामले में उसे शान्ती भंग करने के आरोप में गिरफतार कर लिया गया है पुलिस का कहना है कि अगर पीरित महीला या घर वाले मुकदमा दर्च कराना चाहेंगे तो अन्य धाराएं जोड ली जाएंगी आरोपी ने क्या कहा? आरोपी कैलाश का कहना है कि उसकी पतनी की मानसिक हालत ठीक नहीं है इसलिए वो परिशान है और तनाव में है कैलाश ने कहा मेरी पतनी की मानसिक स्थिती खराब है मैं उसका इलाज कराते कराते ठक चुका हूँ इस वजह से घर में तनाव रहता है और इसलिए मैं उस पर हाथ उठा बैठा मुझे अपने किये का पच्चतावा है पुलिस इस मामले में पीडित पतनी और बच्चों से अलग अलग पूछताश कर रही है पुलिस का कहना है कि महिला अपने माईके वालों का इंतजार कर रही है वो आ जाएंगे तो उनसे बात चीत कर वो आगे फैसला लेगी कि इसमें मुकदमा दर्ज करना है या नहीं इस खबर के बारे में आपकी क्या राय है जरूर बताईएगा हमारे कॉमेंट बॉक्स में मैं हूँ गरिमा कैमरे के पीछे हैं हमारे साथ ही जतिन आप देख रहे हैं ओर्डिनारी शुक्रिया